दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए आपके BSc second year fourth semester botany के most important very short answer type question और मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन लेकर आया हूँ। आज के इस वीडियो में मैंने जितने भी क्वेश्चन इंक्लूड किए हैं सभी क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है और प्रीवियस ईयर में आपके किसी न किसी यूनिवर्सिटी में पूछे गए हैं। तो वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, और वीडियो को ध्यान से देखिएगा और पूरा देखिएगा। तो चलते हैं very short answer type question की ओर। तो हमारा आज का पहला क्वेश्चन है, energy crop is a term use to describe which crop, यानी कि कौन सी फसल को हम एनर्जी क्रॉप के नाम से जानते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि जो एनर्जी क्रॉप है वो उसे हम बोलते हैं बायोफ्यूल, और बायोफ्यूल के रूप में होता है यूज़ जेट्रोपा और कैरेंजा। तो आप इन दो प्लांट के नाम याद रखिएगा, जेट्रोपा और कैरेंजा, जिनका यूज़ किया जाता है एज ए बायोफ्यूल के रूप में और ये एनर्जी क्रॉप कहलाते हैं। अगला क्वेश्चन है, hevea is a yielding tree, यानी कि जो हीविया है ये क्या उत्पन्न करता है। तो आपको बता दें कि हीविया एक रबर यील्डिंग ट्री है। क्वेश्चन नंबर फोर है, botanical name of sun hemp is. तो आपको सनई, सन हेम्प हम बोलते हैं सनई को, गांव में इसे सनई के नाम से जाना जाता है और बड़ा ही इम्पॉर्टेंट है, और आपको इसका बॉटनिकल नेम बताना है। तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इस क्वेश्चन को आप याद रखिएगा। तो सनहेम का बॉटनिकल नेम होता है क्रोटोलेरिया जंसिया, और एग्जाम में आपसे इसकी फैमिली भी पूछी जा सकती है। तो इसकी फैमिली है पैप्लियोनिएसी। आइए चलते हैं, अगला जो हमारा क्वेश्चन है वो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है। क्वेश्चन है Cocos nucifera belong to the family. तो आपको बता दें कि कॉकस न्यूसीफेरा नारियल यानी कि कोकोनट का बॉटनिकल नेम है, और आपको बताना है कि इसकी फैमिली क्या है। आपको ऑप्शन दिए गए हैं, पहला ऑप्शन है लेग्यूमिनेसी, दूसरा है सोलेनेसी, तीसरा है पामी और लास्ट है पोएसी। तो इस क्वेश्चन का जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन सी है पाल्मी। अगला ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, which of the following is not a drying oil. आपको बताना है कि इनमें से कौन सा शुष्क तेल नहीं है। आपके ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है लिनसेड ऑयल, दूसरा है सोयाबीन ऑयल, तीसरा है सनफ्लावर ऑयल और लास्ट है सीसम ऑयल। तो आपको बता दें कि जो सीसम ऑयल है यह एक ड्राइंग ऑयल नहीं है। तो आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन डी है। आइए चलते हैं very short answer type question की ओर। पहला है drugs obtained from natural sources like plant, insect, animal and minerals are called. यानी कि कहने का मतलब है कि जब औषधियाँ नेचुरल सोर्सेज जैसे कि पौधों, कीटों, जंतुओं और मिनरल से प्राप्त होते हैं तो उसे हम क्या कहते हैं? तो आपको बता दें कि जब भी कोई ड्रग नेचुरल रिसोर्सेज से बनता है तो उसे हम बोलते हैं क्रूड ड्रग। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है the study of the physical, chemical and biochemical and biological property of drug is called, यानी कि किसी भी औषधि के उसके भौतिक, रासायनिक और जैविक प्रॉपर्टी के अध्ययन को हम क्या कहते हैं। तो आपको बता दें कि जब भी हम किसी औषधि के भौतिक, रासायनिक, उसके जैविक, रासायनिक या फिर बायोलॉजिकल प्रॉपर्टी का अध्ययन करते हैं तो उसे हम कहते हैं फार्माकोग्नोसी। आइए चलते हैं थर्ड क्वेश्चन की ओर। थर्ड क्वेश्चन है is an anti cancer drug, यानी कि कौन से दवा को हम एंटी कैंसर ड्रग कहते हैं। तो इसका आंसर है टैक्सॉल। अगला इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है which part of cinchona is used in drug preparation, यानी कि आप सभी ने सिनकोना के प्लांट के बारे में सुना होगा। आपको बता दें कि सिनकोना के प्लांट का यूज़ किया जाता है मलेरिया के उपचार में, ठीक है। तो ये जो सिनकोना का प्लांट है तो इसके कौन से पार्ट से सिनकोनीज तैयार किया जाता है? आपके ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है बार्क्स, दूसरा है लीव्स, तीसरा है रूट और लास्ट है स्टेम। तो आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन ए है बार्क्स, यानी कि छाल। अगला क्वेश्चन है Sanjeevani plant is narrated in the Ramayana, यानी कि जो रामायण आप सभी ने सुना होगा, रामायण की कथा में हम संजीवनी के बारे में सुने होंगे कि हनुमान जी ने संजीवनी लेकर गए, ठीक है। तो रामायण में किस संजीवनी के बारे में वर्णन किया गया है? तो यहाँ पर उस संजीवनी का आपको बॉटनिकल नेम बताना है। तो यहाँ पर आप जो ऑप्शन देख रहे हैं, पहला, दूसरा और तीसरा, ये तीनों ही रामायण में संजीवनी के नाम से जाने जाते हैं, यानी कि तीनों ही संजीवनी है। तो आपका राइट ऑप्शन है option D, all of the above. अगला क्वेश्चन है सेक्रेड ग्रुप्स आर, यानी कि पवित्र उपवन होते हैं। आपके ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है part of large forest that has been left untouched by local people, यानी कि कोई एक ऐसा बहुत बड़ा जंगल जो कि छोड़ दिया जाता है या फिर वहाँ के लोगों से अछूता रहता है, यानी कि वहाँ के लोग उसे डिस्टर्ब नहीं करते, ठीक है। दूसरा ऑप्शन है प्लेस फॉर ग्रेजिंग एनिमल, यानी कि चरने वाले जानवरों के लिए स्थान। तीसरा है forest used for planting tree for medicinal properties, यानी कि ऐसा जंगल जहाँ पर कि जो मेडिसिनल प्लांट है उनको ग्रो कराया जाता है। और लास्ट ऑप्शन है forest marked for commercial felling of tree, यानी कि ऐसा जंगल जहाँ पर कि जो कॉमर्शियल प्लांट है उनको काटने से रोका जाता है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन फर्स्ट है part of large forest that has been left untouched by local people.
आइए चलते हैं अगले ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन की ओर। अगला ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है the term ethnobotany was first coined by, यानी कि एथनोबॉटनी शब्द सबसे पहले किसने दिया था। आपके ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है सर अलेक्जेंडर फ्लेमिंग, दूसरा ऑप्शन है जे डब्ल्यू हर्सबर्गर, और यही ऑप्शन सही है, तो आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी है। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है कोडीन मॉर्फिन ऑब्टेन फ्रॉम, यानी कि कोडीन और मॉर्फिन इनमें से किससे प्राप्त किया जाता है। तो आपको बता दें कि कोडीन और मॉर्फिन ये एक ऐसे एल्केलॉइड्स हैं जो कि नारकोटिक हैं और ये प्राप्त होते हैं पेपरवर सोमनीफेरम यानी कि अफीम के पौधे से। तो इस क्वेश्चन का जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन ए है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है the study of medicinal plant and other natural substance as a source of drug known as, यानी कि मेडिसिनल प्लांट के अध्ययन और जो अदर नेचुरल सबस्टेंस है जिससे कि ड्रग्स प्राप्त होता है उसे हम क्या कहते हैं। तो इस क्वेश्चन का जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन डी है फार्माकोग्नोसी। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है which of the following plants is are worshipped in India, यानी कि आपको बताना है कि इनमें से कौन से पौधे का यूज़ भारत में पूजा करने में किया जाता है। तो आपके ऑप्शन है, पहला है पीपल, दूसरा है ध्रुव यानी कि दूब घास, तीसरा है तुलसी और लास्ट ऑप्शन है ऑल ऑफ द एबव. तो आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन डी है ऑल ऑफ द एबव. अगला क्वेश्चन है व्हाट इज़ एन हर्बेरियम, यानी कि हर्बेरियम क्या होता है। तो जैसा कि आप सभी ने पढ़ा होगा कि हर्बेरियम में हम क्या करते हैं कि जो प्लांट होते हैं उनको प्रेस्ड करते हैं, सुखाते हैं और सुखाकर पौधे के सूखे हुए भाग को जब हम कलेक्ट करते हैं स्पेसिमेन के रूप में तो उसी को हम बोलते हैं हर्बेरियम। तो इस क्वेश्चन का जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन डी है a scientific collection of pressed dried plant specimen. चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स यानी कि IPR protect the use of information and ideas that are of, यानी कि इनमें से कौन सा ऐसा इंफॉर्मेशन है या आइडिया है जो कि आईपीआर के द्वारा प्रोटेक्ट किया जाता है। आपके ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है सोशल वैल्यू, दूसरा है मोरल वैल्यू, तीसरा है कॉमर्शियल वैल्यू और लास्ट है एथिकल वैल्यू। तो इस क्वेश्चन का जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन सी है कॉमर्शियल वैल्यू, यानी कि आपके जो इन्फॉर्मेशन है या आपके कोई इनोवेशन है या कोई आइडियाज़ है, अगर उसका कोई कॉमर्शियल रूप से यूज़ करता है तो उसको रोकने का, उसको प्रोटेक्ट करने का जो राइट्स है वो है आईपीआर के पास। चलते हैं अगले क्वेश्चन को। अगला क्वेश्चन है आईपीआर इन इंडिया कवर, यानी कि भारत में जो आईपीआर है वह कुछ, वह किस किस क्षेत्रों को कवर करता है यानी कि रोकता है। आपके ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है पेटेंट, दूसरा है कॉपीराइट, तीसरा है ट्रेडमार्क्स और लास्ट ऑप्शन है ऑल ऑफ द एबव. तो इस क्वेश्चन का जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन डी है ऑल ऑफ द एबव. अगला क्वेश्चन है कॉपीराइट इज ए, यानी कि कॉपीराइट इनमें से क्या है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन ए है creation by person of efforts intellectual and capital.
अगला इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, Bhringraj is common name of, यानी कि हम किसे भृंगराज के नाम से जानते हैं। तो इस क्वेश्चन का जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन सी है इक्लिप्टा एल्बा। तो इक्लिप्टा एल्बा को हम भृंगराज के नाम से जानते हैं। तो इस क्वेश्चन का जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन सी है। तो दोस्तों इसी के साथ हमारा आज का MCQ और वेरी शॉर्ट आंसर टाइप पर वीडियो समाप्त होता है। तो आपको आज का ये वीडियो कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा और कोई भी डाउट है आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।